नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है प्रोसेंजीत और आप लोग देख रहे हैं टेक हेल्प दोस्तो आज हम इस सर्कुट को बनाना सिखेंगे ये एक 220 वोल्ट LED टेस्टर सर्कुट है तो चलिए सुरू करते हैं और इस सर्कुट को बनाना सिख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा एक 225 के 450 वोल्ट क्यापसिटर और एक ब्रीज रेक्टिफायर उसके बाद इस क्यापसिटर का कोई भी एक पीन हम रेक्टिफायर के इस पीन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना पड़ेगा एक 0.33 NF 3 के भी क्यापसिटर और एक 100 के 2 वाट रेजिस्टर उसके बाद इस रेजिस्टर को हम रेक्टिफायर के इस पीन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे उसके बाद इस क्यापसिटर को हम रेक्टिफायर के पॉजिटिव और नेगेटिव पीन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे तो दोस्तों ये छोटा सा सर्कित तैयार हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं कर दो चलिए अब हम जोटा सा, आप जादा रिंड लीक है, कर दो चलिए, मतरा है तैयार हिए तैया है, कर दोस्तों पहल चारी हो दाना है तो दोस्तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी ही से एक 220 बोल्ट LED टेस्टर सर्किट अपने घर पे ही बना सकते हैं तो दोस्तो आज इतना ही आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियाल में तब तक के लिए बाई फ्रेंज एंड थैंक्स फॉर वाचिंग ग्राइंड़ूर्ट स्ट्राइंड़ूर्ट